हेलो नमस्कार दोस्तों तो आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स आज हम हिमाचल प्रदेश की जो पांच नदियां हैं उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो फ्रेंड ये क्वेश्चन हिमाचल प्रदेश के सभी टेस्ट में मैक्सिमम आते रहते हैं, बार बार रिपीट होते हैं। तो फ्रेंड्स पहली वीडियो में हम हिमाचल प्रदेश की नदियों के प्राचीन नाम, सहायक नदियां, उद्गम स्थल, लंबाई, प्रवेश स्थान, जल ग्रहण क्षेत्र और नदियों के किनारे बसे शहर पहली वीडियो में सारे हम डीपली क्लियर कर दिए हैं। अगर फ्रेंड्स आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप उसको भी देख सकते हैं। तो देखते हैं यहाँ पे हिमाचल प्रदेश के नदियों के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन हमारा यहाँ पे रहता है। तो फ्रेंड्स इसमें हम ओनली twenty five question clear करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन। तो निम्नलिखित में से ब्यास नदी किस जिले में नहीं बहती है? तो क्वेश्चन ऑप्शन दिए हैं कुल्लू, मंडी, कांगड़ा, तो बिलासपुर। तो इसमें जो ऑप्शन सही है वो है ऑप्शन डी, बिलासपुर में। दूसरा क्वेश्चन आपका, सतलुज नदी कहाँ से निकलती है? तो इन इसके ऑप्शन दिए हैं मानसरोवर, रिवालसर, बिलासपुर और धर्मशाला। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन ए मानसरोवर। अगला क्वेश्चन देखते हैं तीसरा, हिमाचल प्रदेश की सबसे लंबी नदी निम्नलिखित में से कौन सी है? तो ऑप्शन है सतलुज, ब्यास, चिनाब, रावी। तो हिमाचल प्रदेश में जो सबसे लंबी नदी है वो है आपकी सतलुज। अगला क्वेश्चन आपका फोर, हिमाचल प्रदेश में किस नदी बेसिन में अधिकतम जल क्षमता शक्ति क्षमता है? तो इसका आंसर रहेगा आपका सतलुज। अगला क्वेश्चन आपका, रेणुका बांध किस नदी पर प्रस्तावित है? तो इसका ऑप्शन है गिरी, टॉन्स, पब्बर, रेणुका। तो इसका आंसर रहेगा टॉन्स। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, पब्बर नदी का उद्गम स्थान है। तो ऑप्शन है आपका चीरगाम चोटी, हमटा दर्रा, ऑप्शन सी चांसल चोटी और पिन दर्रा। तो इसका आंसर रहेगा चांसल चोटी। अगला क्वेश्चन देखते हैं सेवन, सतलुज नदी हिमाचल प्रदेश में किस जिले में सर्वप्रथम प्रवेश करती है? तो इसका आंसर रहेगा आपका किन्नौर। तो ऑप्शन में किन्नौर है, शिमला है, बिलासपुर, कुल्लू। तो किन्नौर में। अगला क्वेश्चन है आपका, बाणगंगा कहाँ पर है? तो इसका ऑप्शन है कांगड़ा, सिरमौर, कुनिहर, इनमें से कोई नहीं। तो जो बाणगंगा है वो है आपकी डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, चंद्र और भागा नदियों का आपस में संगम किस स्थान पर होता है? तो ऑप्शन है आपका भागसूनाग, तांडी, बिलासपुर और चंद्र नगर। तो इसका आंसर रहेगा तांडी। अगला क्वेश्चन देखते हैं टेन, जल राशि की दृष्टि से हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो ऑप्शन में है रावी, चिनाब, यमुना, ब्यास। तो इसका आंसर रहेगा चिनाब। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन, निम्न में से चिनाब नदी के उद्गम का स्रोत है। तो ऑप्शन है चंबा घाटी, चंतोरी, धौलाधार और बारालाचा। तो इसका आंसर रहेगा आपका बारालाचा। अगला क्वेश्चन देखते हैं ट्वेल्व, चंबा शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? दाईं तरफ। तो इसके, इसमें ऑप्शन है ब्यास, चिनाब, रावी, सतलुज। तो इसका सही आंसर रहेगा रावी। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन, पोंग बांध का निर्माण किस नदी पर किया गया है? तो ऑप्शन है ब्यास, रावी, सतलुज, यमुना। तो इसका आंसर रहेगा ब्यास। अगला क्वेश्चन आपका, कौन सी नदी हिमाचल प्रदेश से होकर नहीं बहती है? तो इसका आंसर रहेगा आपका गंगा, यमुना, चिनाब और रावी। ये तो हिमाचल प्रदेश की नदियां हैं और गंगा ये भारत की नदी है, ये हिमाचल प्रदेश में नहीं बहती है। अगला क्वेश्चन है फिफ्टीन, गिरी नदी किस पहाड़ी से निकलती है? तो ऑप्शन है कुप्पर पहाड़ी, जाखू चोटी, ठियोगधार और डोडरा कवारधार। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन ए कुप्पर पहाड़ी। अगला क्वेश्चन देखते हैं सिक्सटीन, सतलुज नदी तिब्बत में हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर प्रवेश करती है? तो ऑप्शन है शिपकी, लूरी, मकोड़ी जोत, दर्रा और हरसर जोत। इसका आंसर रहेगा शिपकी। अगला क्वेश्चन आपका सेवनटीन, वैदिक काल में किस नदी को पुरुषणी के नाम से भी जाना जाता है? तो इसका आपका आंसर रहेगा रावी नदी। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन, निम्नलिखित में से कौन सी नदी हिमाचल प्रदेश के बाहर स्थित है? तो इसका आंसर रहेगा झेलम, यमुना, ब्यास नदी और रावी नदी तो हिमाचल की है, ये झेलम नदी इंडिया की है। अगला क्वेश्चन आपका रहेगा नाइनटीन, ग्लेशियर निर्मित बांदल व तंतागिरी धाराएं किस नदी का निर्माण करती हैं? तो ऑप्शन है चिनाब, ब्यास, रावी और सतलुज। तो इसका आंसर रहेगा रावी। अगला क्वेश्चन आपका है ट्वेंटी, ब्यास नदी किस स्थान पर मैदानी भाग में प्रवेश करती है? तो ऑप्शन है तांडी, शिपकिला, मिरथल और भाखड़ा। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन बी मिरथल। अगला आपका क्वेश्चन है ट्वेंटी वन, और फ्रेंड्स यहाँ पे आपको बताया भी है कि ये क्वेश्चन किस टेस्ट में आया है, आए हैं। तो यमुना नदी का उद्गम किस राज्य में है? तो इसका आंसर रहेगा जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन सी उत्तराखंड। अगला है ट्वेंटी टू, सहायक नदी नदी टोंस किस बड़ी नदी में मिलती है? तो इसका जो ऑप्शन है गंगा, चंबल, यमुना और रावी। तो इसका आंसर रहेगा रावी। अगला सॉरी यमुना। अगला क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी थ्री, हिमाचल में कितनी नदियां बहती हैं? तो इसका आंसर रहेगा आपका पांच, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी फोर, बाण गंगा किस बड़ी नदी की सहायक नदी है? तो इसका आंसर रहेगा आपका ब्यास। अगला क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी फाइव, ब्यास नदी किस स्थान पर पूर्व से पश्चिम की ओर बहती है? तो जो इसका आंसर है वो है इंदौरा व मिरथल के बीच।
आज हम हिमाचल प्रदेश के मोस्ट ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन नदियों के क्लियर कर दिए हैं और आने वाली वीडियो में हम हिमाचल प्रदेश की जो सारी झीलें हैं, प्राकृतिक या कृत्रिम झीलें, उनका पूरा डीपली से उनको पढ़ेंगे। और फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। और फ्रेंड्स, इस वीडियो के साथ जय हिंद, जय भारत।